हेलो दोस्तों, welcome to biology decrypted. ये है हमारा lecture 5 और यहाँ हम डिस्कस करने वाले हैं amino acid structures के बारे में। हम डिटेल में बात करेंगे अमाइनो एसिड के स्ट्रक्चर्स के बारे में और इस वीडियो के बाद ये मेरा दावा है कि सारे के सारे amino acids के स्ट्रक्चर्स को आप हाथ से बनाना सीख जाओगे। वेल, पूरे वीडियो को देखिए, अंत तक देखिए और सारे amino acid structures को, अब आपको amino acids को किसी दीवार पे लगा के रटना नहीं पड़ेगा, आप इस वीडियो के बाद ही सारे के सारे amino acids को हाथ से ड्रॉ कर सकोगे। वेल, स्टार्ट कीजिए इस वीडियो को देखना। ये एक लाइव सेशन था जिसका एक recorded version, edited recorded version आपको अभी प्रोवाइड किया जा रहा है इस लाइव स्ट्रीम के थ्रू। तो लुत्फ उठाइए इस सेशन का और सीख के जाइए सारे के सारे amino acid structures को ड्रॉ करना। So here the video starts. Amino acid structures के बारे में हम बात करेंगे इस क्लास में। Amino acid structures को जानना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आगे चल के आप जब भी पेप्टाइड्स के बारे में बात करोगे, प्रोटीन्स के बारे में बात करोगे, इनफैक्ट टेक्निक्स के बारे में बात करोगे, बहुत जगहों पे आपको इन्हीं amino acids का रेफरेंस मिलेगा। इनके स्ट्रक्चर्स को अच्छे से ना जानना कहीं ना कहीं आपके लिए एक हिंड्रेंस बन जाएगा कुछ कोर कॉन्सेप्ट्स को समझने में। बहुत सारे मैकेनिज्म्स को, बहुत सारे एंजाइम्स के एक्टिव साइट वगैरह में यही amino acids वगैरह ही होते हैं, इन्हीं के साइड चेन्स होते हैं जिनके वजह से ये प्रोसेसेस पॉसिबल होते हैं। तो इसीलिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है। ठीक है, amino acid structures, structure से ही फंक्शन डिटरमाइन होता है, जैसा कि आप आगे चल के देखोगे जब हम पेप्टाइड्स के बारे में पढ़ेंगे, प्रोटीन फोल्डिंग के बारे में पढ़ेंगे, हम देखेंगे कि किस तरीके से जो amino acids हैं वो amino acids किस तरीके से इंपैक्ट करते हैं। अब हम एक एक करके स्टार्ट करते हैं amino acids को डिस्कस करना। ठीक है, सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर अगर हमें बनाना है तो सबसे पहले एक अलग तरीके से हम इसे देखेंगे, एक अलग नजरिए से इसे हम देखेंगे। ठीक है, तो यहां पे मैं एक कार्बन बना रहा हूं, ध्यान से देखिएगा, एक अलग तरीके से मैं बता रहा हूं इसे। इस तरीके से हमने बनाया है एक टेट्राहेड्रल कार्बन। क्या है ये? कार्बन है आपका टेट्राहेड्रल। टेट्राहेड्रल को अगर हम देखें, बेसिकली हेड्रॉन का मतलब, हेड्रॉन का मतलब होता है फेस, ट्रायंगुलर फेस। यानी अगर हम इस पॉइंट को कंसिडर करें, यहां से एक लाइन यहां, यहां और यहां खींचें और फिर इन फेसेस को बनाने की कोशिश करें, इधर से इधर एक ट्रायंगुलर फेस बनेगा ऐसे, यहां से यहां एक ट्रायंगुलर फेस बनेगा ऐसे, यहां से यहां एक ट्रायंगुलर फेस और पीछे वाला एक ट्रायंगुलर फेस। इस तरीके के एक थ्री डी स्ट्रक्चर को हम टेट्राहेड्रॉन कहते हैं, क्योंकि यहां पे चार फेसेस हमें देखने को मिल रही हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा टेट्राहेड्रॉन। अब मैं ये amino acid structure में क्यों बता रहा हूं भाई? देखिए, मजे की बात तो यही है कि amino acids के स्ट्रक्चर को भी आप इसी टेट्राहेड्रॉन के फॉर्म में बताओगे। जब कभी भी कार्बन में, एक टेट्राहेड्रल कार्बन में चार ग्रुप्स जुड़े होते हैं, इधर जो एंगल होता है ना, सेंटर पे बैठा है कौन? हमारा कार्बन। इस सेंट्रल एटम से जो भी ग्रुप्स जुड़े हुए हैं, ये सारे ग्रुप्स यहां पे जो बॉन्ड्स बने हुए हैं, इनके बीच का जो एंगल होता है that is 109 degree 28 minute, 109 degree 28 minutes. और वो 28 मिनट्स मतलब वो आधा डिग्री ही होता है, इसे ही लगभग 109.5 डिग्री कहा जाता है। This is the tetrahedral bond angle. अगर मैं बात करूं इस कार्बन के हाइब्रिडाइजेशन की, अभी मैंने डिस्कस किया था sp3 hybridisation होता है। ये बातें amino acids के लिए इंपॉर्टेंट हैं। क्यों? क्योंकि अगर sp3 hybridisation है, ये बॉन्ड एक सिग्मा बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड है, इस कार्बन के अराउंड आराम से रोटेशन हो सकता है। रोटेशन में दिक्कत तब आएगी जब उसमें सिंगल बॉन्ड के अलावा थोड़ा सा पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाए, जो कि आप पढ़ोगे जब आप रामाचंद्रन प्लॉट पढ़ रहे होगे। तब मैं इस चीज के बारे में जब पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन बताऊंगा तब इस चीज को मैं मेंशन करूंगा। लेकिन अगर मैं सिर्फ एक amino acid की बात करूं तो चार ग्रुप्स होते हैं इस तरीके से, और थ्री डायमेंशनली दिखाना बहुत जरूरी है। थ्री डायमेंशनली ये जो डंडा मैंने बनाया है इसको हम कहते हैं वेज, और ये जो चीज मैंने बनाया है इसे हम कहते हैं dash. Wedge dash formula. Wedge dash formula का मतलब ये होता है, आप एक इंसान को इमेजिन कीजिए जो कि इस तरीके से खड़ा है और ये उसकी परछाई है, परछाई अंदर के तरफ, इंसान बाहर के तरफ। इसका मतलब क्या है, वेज जो होता है ये आउट ऑफ द प्लेन होता है और डैश जो होता है ये इनटू द प्लेन होता है, इनटू द प्लेन। क्लियर? कोई दिक्कत नहीं, I guess ये काफी सिंपल था। तो ये जो वेज है, डैश है, ये एक थ्री डी रिप्रेजेंटेशन है, थ्री डायमेंशनल रिप्रेजेंटेशन, जहां पे इस तरीके से चीजें हैं, एक बाहर की तरफ आ रहा है, एक प्लेन पे, दो यहां पे प्लेन पे है, और एक बाहर की तरफ, एक अंदर की तरफ। अब इसके साथ जुड़े हुए हैं कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शनल ग्रुप्स। यहां पे जुड़ा हुआ है COO माइनस। देखिए ये COO माइनस इनिशियली क्या था, COOH। COOH को हम क्या कहते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड।
इसी में से अब ये अपना H plus को ना छोड़ सकता है, क्योंकि एसिड है, H plus ion छोड़ सकता है। तो H plus को अगर उसने छोड़ दिया तो इस चीज को हम कहेंगे COO माइनस, यहां पे इसके लोन पेयर्स होंगे। इस चीज को हम कहते हैं कार्बोक्सिलेट आयन, ठीक है। तो जनरली यहां पे हम COO माइनस कार्बोक्सिलेट को कहते हैं। किसी किसी जगह किसी किसी किताब में आपको कार्बोक्सिलिक एसिड के फॉर्म में भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मैं यहां पे अमाइनो एसिड का एक general structure बना रहा हूं, general structure of amino acid को शॉर्ट में ऐसे लिखेंगे, general structure of amino acid. तो हमने एक COO माइनस ग्रुप बनाया, एक ग्रुप जो है हमने NH3 प्लस बनाया। अब इसका मतलब क्या है इसको भी समझते हैं। मैंने बोला देखिए NH2 जो है दिस इज योर अमाइन, इस ग्रुप को कहते हैं अमाइन या अमाइनो ग्रुप, ठीक है। एंड ऑल्सो अमाइन जो है ये एक प्राइमरी अमाइन ग्रुप है, अभी बताऊंगा, हर चीज प्राइमरी अमाइन नहीं होता। चलिए थोड़ा सा एक बेसिक कॉन्सेप्ट बता दूं, basic concept of ammonia and amines. देखिए अमोनिया जो होता है इस तरीके से हम उसे बनाते हैं, यहां पे लोन पेयर होता है, हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन, ये हो गया आपका अमोनिया। हमने क्या किया, अमोनिया को सब्स्टिट्यूट करना शुरू किया। अमोनिया को एक कार्बन के साथ मान लीजिए मैंने जोड़ दिया और कार्बन को मैंने एक आर ग्रुप लिख दिया ऐसे करके, यहां पे एच, यहां पे एच, एक सब्स्टिट्यूट किया, इसे हमने कहा प्राइमरी अमाइन या फिर प्राइमरी, जब ये एक सब्स्टिट्यूएंट की तरह जुड़ेगा इसे हम कहेंगे प्राइमरी अमाइनो ग्रुप, ठीक है। इस तरीके से जब ऐसे करके NH2 रहेगा, इतने से पार्ट को अगर आप देखोगे तो इसे हम कहेंगे प्राइमरी अमाइनो ग्रुप। समझ आया? प्राइमरी सिंपली इसे हम कहेंगे प्राइमरी। जब कभी भी दो आर ग्रुप जुड़े होंगे, मान लीजिए आर डैश है, इस वाले को हम क्या कहेंगे, इसे हम कहेंगे सेकेंडरी अमाइन, इसे कहेंगे सेकेंडरी अमाइन, वेरी इंपॉर्टेंट। इसी को हम इमिनो ग्रुप कहते हैं। एंड कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए ये ग्रुप किस अमाइनो एसिड में पाया जाता है, which amino acid has an imino group and not an amino group. वो एक अमाइनो एसिड नहीं, टेक्निकली वो एक इमिनो एसिड होता है। ऐसा कौन सा अमाइनो एसिड है, कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। Well, I wait for your comment, तब तक मैं आगे बढ़ता हूं। एक और हो सकता है कि यहां तीनों जो है, तीनों ग्रुप्स यहां पे आर आर डैश ऐसे करके आ जाए, इसे हम कहेंगे टर्शरी अमाइन।
लेकिन टर्शियरी अमाइन पे ही सब रुक नहीं जाता। ये जो हमारा लोन पेयर है ना, ये लोन पेयर ये किसी और को दे सकता है। फॉर एग्जाम्पल इसने किसी और को ये दे दिया, यहाँ कोई और एक आर ग्रुप जुड़ गया, इसके साथ इसने बॉन्ड बना लिया और इसके वजह से एक नेट पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। नेट पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। अगर मैं इसे कोवेलेंट बॉन्ड के फॉर्म में बनाने की कोशिश करूं ऐसे करके, क्योंकि इसने अपना लोन पेयर दिया तो एक नेट पॉजिटिव चार्ज आ जाता है और ये जो है इस तरीके से बन जाता है। इसे हम कहते हैं क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट। प्लीज ध्यान दीजिएगा, ये है क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट। ये भी एक चीज है जो कि आपको बायोलॉजी में देखने मिलता है। मैं अगर नाम बता दूंगा तो आपको अच्छा लगेगा। इसे हम कहते हैं, ऐसा ही एक स्ट्रक्चर होता है, इसी तरीके का आपको चीज देखने को मिलता है, C H three, C H three, C H three, यहां पे पॉजिटिव चार्ज होता है और ऐसे करके C H two, C H two O H. इसी चीज को हम कहते हैं choline, acetyl choline, phosphatidyl choline. ये कोलिन यही है और कोलिन में आपको ये चीज देखने को मिलता है। इस पूरे सीरीज में मैं आपको जब जब biochemistry पढ़ाऊंगा, स्ट्रक्चर्स पढ़ाऊंगा, मैं बताऊंगा कि ये चीजें आप कहां कहां सुनते हो, ठीक है। तो कोलिन में आपको एक क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट मिलता है और क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट्स जो हैं, जहां पे भी ऐसे सॉल्ट्स आते हैं, ठीक है, ये क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट्स कहीं ना कहीं डिटर्जेंट्स की तरह बिहेव करते हैं। क्यों? इनके पास एक हाइड्रोफोबिक पार्ट होता है। जैसे आप अगर देखोगे लिपिड्स वगैरह में अगर ये कोलिन जुड़ जाता है फॉस्फेटिडाइल कोलिन में, तो वहां पे क्या हो जाता है, आपको एक हाइड्रोफोबिक पार्ट, एक, एक पोलर, एक हाइड्रोफोबिक नॉन पोलर पार्ट और एक हाइड्रोफिलिक पार्ट आपको मिलता है। ऐसा जब होता है, एक चार्ज पार्ट है, एक हाइड्रोफोबिक पार्ट है, इस चीज को हम कहीं ना कहीं, यही चीज हमें डिटर्जेंट्स में देखने को मिलता है और इसी तरीके से माइसेल्स वगैरह का फॉर्मेशन होता है। खैर वो चीजें हम बाद में देख रहे होंगे, ठीक है। फिलहाल ये मैंने बताया आपको अमोनिया एंड अमाइंस के बारे में, जरूरी है ये समझना क्योंकि ये और ये को, इस, इन दोनों चीजों को तो आप डायरेक्टली यहीं पे कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो हो क्या सकता है कि ये जो अपना लोन पेयर है, ये अमाइन क्या कर सकता है, प्रोटोनेट हो सकता है। अच्छा, प्रोटोनेट का मतलब क्या है, इसको भी समझ लेते हैं। प्रोटॉन क्या होता है दोस्तों, जब हम देखते हैं हाइड्रोजन को, हाइड्रोजन में क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन होता है, ऐसे एक ही इलेक्ट्रॉन होता है। अब उस एक इलेक्ट्रॉन को मैंने अगर रिमूव कर दिया तो उसमें से क्या बन गया, H plus. इस H plus को हम कहते हैं प्रोटॉन। क्यों प्रोटॉन कहते हैं भाई? क्योंकि अगर हम हाइड्रोजन के एटम को देखें, उसके न्यूक्लियस में बस एक प्रोटॉन होता है और यहां पे बस एक इलेक्ट्रॉन होता है। एक इलेक्ट्रॉन को जब मैंने निकाल दिया इसके लाइफ में से, तो बचा सिर्फ एक प्रोटॉन। तो बस इसीलिए H plus को हम प्रोटॉन कहते हैं, क्योंकि H plus के पास और कुछ है ही नहीं, उसमें जो है वही वो खुद है, दैट इज प्रोटॉन, ठीक है। इसीलिए H plus को प्रोटॉन कहते हैं। अब प्रोटॉन के रिमूवल को, रिमूवल ऑफ H plus को कहते हैं डी प्रोटोनेशन।
And, and आप कह सकते हो addition of H plus is called protonation. अच्छा, अब हम देखेंगे कि COOH जो है इसमें से हमने H plus निकाल दिया, H plus निकाल दिया तो क्या बचा, COO minus. ये एग्जाम्पल था डीप्रोटोनेशन का। वहीं अगर हम यहां पे NH2 को देखें और NH2 ने H plus को पकड़ा, ऐड हुआ ये और इस तरीके से बन गया NH3 plus. क्यों, ध्यान से देखिएगा, ये एक्चुअली इस तरीके से एक हाइड्रोजन को अपना ये लोन पेयर दे देता है और यहां पे इसका हाइड्रोजन तो है ही, और इस तरीके से एक नेट पॉजिटिव चार्ज आ जाता है NH3 के ऊपर, और इस तरीके से NH3 प्लस ग्रुप रहता है प्रोटोनेशन होके। तो समझिए हर चीज का एक प्रोटोनेशन डीप्रोटोनेशन होना पॉसिबल है। अगर इसमें से वापस मैं H प्लस को रिमूव कर दूं तो वापस NH2 बन जाएगा। चार्ज ऑन अ पेप्टाइड जब हम पढ़ेंगे इसी बेसिक कॉन्सेप्ट पे बात करेंगे, प्रोटोनेशन डीप्रोटोनेशन पे। तो अभी फिलहाल आप समझिए कि यहां पे जो आपका COO माइनस ग्रुप मैंने बनाया इस स्लाइड पे, COO माइनस जो मैंने बनाया, ये आपका कौन सा फॉर्म है? ये कार्बोक्सिलिक एसिड का डीप्रोटोनेशन होने के बाद वाला फॉर्म है। और ये जो NH3 प्लस है, this is the protonated form, यानी उसने प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर लिया। इतना सा कॉन्सेप्ट आप सबको समझ में आया जो भी देख रहे हैं और जो रिकॉर्डेड देख रहे होंगे, आई होप आपको भी समझ में आ गया होगा। ठीक है, यस। तो अब हम बात करेंगे बाकी दो चीजें क्या है। एक तो है आपका हाइड्रोजन और एक है आपका आर। ये आर ही जो है इसी में होता है सारा मैजिक। ये है आपका आर ग्रुप। ये जो आर ग्रुप है ये आप देख रहे हो साइड से निकला हुआ है, ये है एक साइड चेन, ये है साइड चेन। साइड चेन जो है यही सारे amino acids के केस में वैरी कर रहा होता है। जितने सारे आपके amino acids हैं उन सारे amino acids में यही साइड चेन कहीं ना कहीं वैरी कर रहा होता है। अच्छा, तो आर ग्रुप अलग-अलग हो सकता है, इनफैक्ट होता ही है। अच्छा, अगर ये आर ग्रुप एच नहीं है, फॉर एग्जांपल मैं फिर से एक बार स्ट्रक्चर को बना लेता हूं। इस तरीके से मैंने कार्बन बनाया, हाइड्रोजन, यहां पे NH3 प्लस, यहां पे R C O O minus. अब मैंने बोला कि देखिए, एक तो हमें पता है कि ये कार्बन टेट्राहेड्रल है, यहां पे कार्बन टेट्राहेड्रल है, एंगल्स जो है बॉन्ड एंगल्स 109.5 डिग्री है, यहां पे एन एच थ्री प्लस है, यहां सी ओ ओ माइनस है, यहां पे आपका आर ग्रुप है, आर ग्रुप वेरिएबल होता है, लेकिन क्या यही स्ट्रक्चर हमेशा होता है? मैंने बोला ये general structure, ये जो general structure हम बनाते हैं ये तो होता ही है, लेकिन, लेकिन बात यह है कि एक थोड़ा सा एक्सेप्शनल होता है, वो है प्रोलीन। क्योंकि जनरली ये जो अमाइनो ग्रुप है, ये amino group primary amino group होता है, लेकिन प्रोलीन के केस में, अच्छा ठीक है, प्रोलीन के केस में ये हो जाता है कैसा, यहां पे एक सेकेंडरी अमाइनो ग्रुप होता है जिसे हम कहते हैं इमिनो ग्रुप। ठीक है, इमिनो ग्रुप। ये जो इमिनो ग्रुप है ये किस तरीके से होता है समझिएगा। यहां पे एक्चुअली मैं बता नहीं रहा हूं स्ट्रक्चर अभी, फिलहाल आप इतना सा समझिए कि वही चेन घूम के आता है और जो नाइट्रोजन है उस नाइट्रोजन के साथ एक बॉन्ड बना लेता है। समझ आया? मतलब ये कहीं ना कहीं ये नाइट्रोजन इधर से भी कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है और इधर तो आपके मेन कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है ही। यहां पे जो आर ग्रुप होता है, आर ग्रुप ऐसा होता है कि ये घूम के आता है और इसी पे जाके अटैच हो जाता है। Is it clear? समझिएगा इस चीज को क्या हो रहा है। मुद्दे की बात, मैं स्ट्रक्चर अभी नहीं बता रहा हूं, बस मैं ये बता रहा हूं कि जो आपका नाइट्रोजन है, ये नाइट्रोजन इस पे प्लस तो है ही, हाइड्रोजन भी है ही, लेकिन यहां पे ये दो जगह से जुड़ा हुआ है, दो कार्बन से जुड़ा हुआ है। जब अकेले एक से जुड़ा हुआ था तो वो प्राइमरी था, दो से जुड़ा हुआ है इसीलिए वो सेकेंडरी अमाइनो ग्रुप है। स्ट्रक्चर बताऊंगा अब चीजें फिर क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, स्ट्रक्चर बताऊंगा तो चीजें और क्लियर हो जाएंगी, अभी फिलहाल आप इतना समझिए। ठीक है, ये थोड़ा सा एक्सेप्शनल है। This is for all other amino acids, all other amino acids. ये जो है special case is only for proline, जहां पे आपको एक सेकेंडरी अमाइनो ग्रुप देखने को मिलता है। ठीक है, तो हमने यहां पे काफी कुछ देखा regarding the general structure of amino acids. Everybody following? यहां तक कोई दिक्कत? यस, जो कोई भी जुड़े हैं।
आगे बढ़े, चलिए बढ़िया। अब क्या है, अब हम एक एक करके, एक एक करके amino acids के जो कैटेगरीज होते हैं उनको डिस्कस करेंगे। और ये कैटेगरीज किसके बेसिस पे डिसाइड करेंगे? अगेन उसके आर ग्रुप के बेसिस पे, ठीक है, उसके आर ग्रुप के बेसिस पे हम इसे डिसाइड करेंगे। एक चीज हमेशा याद रखिएगा कि ये टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर्स होते हैं, टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर्स, इसीलिए मैंने इसको एक थ्री डी फॉर्म में बनाया। एक और बात, अगर यहां पे all four groups are different, मैं ऐसा मान के चल रहा हूं कि ये आर जो है, if, if, if R is not equal to hydrogen, क्योंकि अगर आर हाइड्रोजन हो गया तो, तो फिर ग्रुप्स तो सेम हो गए ना। आपको अगर ऑल फोर ग्रुप्स डिफरेंट मिलते हैं तो ये जो सेंट्रल कार्बन है, सेंट्रल कार्बन, ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा कायरल, ये हो जाएगा कायरल कार्बन। अगर आर एच के बराबर नहीं है तो, तो ही। अभी अगर आर एच के बराबर हो गया, मतलब मैंने आर के जगह पे एच लिख दिया, तो वो जो अमाइनो एसिड होगा जिसे आप ग्लाइसिन कहते हो, ये ग्लाइसिन कायरल नहीं होता, it is an achiral amino acid. ठीक है, ग्लाइसिन जो है that is an example of achiral amino acid. मैं अभी एग्जांपल लेके बता दूं, यहां पे ग्लाइसिन को अगर हम देखें, ग्लाइसिन के केस में क्या होता है, यहां पे H N H three plus, यहां पे भी एच आ जाता है, और ये जो है कहीं ना कहीं, ठीक है, ये थ्री डायमेंशन में तो है लेकिन ये कायरल नहीं होता। मतलब अगर आप यहां पे मिरर इमेज लोगे इसका, अगर आप इसका मिरर इमेज लोगे तो आपको यहां पे इसका जो मिरर इमेज मिलता है, इसका जो मिरर इमेज मिलता है वो सुपर इंपोज हो जाता है। सुपर इंपोज मतलब एक के ऊपर एक आ जाना। नॉन सुपर इम्पोजल, नॉन सुपर इम्पोजेबल या फिर कायरल होने का मतलब क्या है, अगर आप इस तरीके से आप दोनों हाथों को देखो और उसे बिना रोटेट किए, देखिए रोटेट करके लाइएगा तो ये इसको ओवरलैप कर देगा, लेकिन अगर आप रोटेट नहीं करोगे, अगर आप इसे ऐसा ही रखोगे प्लेन पे और इसे इसके ऊपर सुपर इंपोज करने की कोशिश करोगे, तो आप देख रहे हो ये कभी भी सुपर इंपोज नहीं होगा। इसी को कहते हैं कायरैलिटी।
यही चीज ऐसे टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर्स में भी होता है। अगर आप उसे रोटेट ना करो, अगर आप उसे घुमाओ ना और उसे आप जस्ट उसे एज इट इज, मतलब प्लेन से आप उसे लिफ्ट ना करो, उसे बस आप लेके आओ और सुपर इंपोज करने की कोशिश करो। सुपर इंपोज मतलब एक के पीछे एक को ढकना। तो उस केस में जो उसका मिरर इमेज होता है उसको अगर आप लाओ और उसे ढकने की कोशिश करो, कभी भी ओवरलैप नहीं करेंगे, कभी भी सुपर इंपोज नहीं करेंगे। इसी चीज को कहते हैं कायरलिटी, ठीक है। तो ये जो कार्बन होता है वैसे कायरल कार्बन होता है अगर ये हाइड्रोजन ना हो तो। अगर ये हाइड्रोजन हो गया तो, तो फिर कुछ हो नहीं सकता, ठीक है, उस केस में कुछ नहीं हो सकता। उस केस में भले आपके पास ये रहे, ठीक है, भले आपके पास इस तरीके से रहे, ये आपका कार्बन रहे, हाइड्रोजन एन एच थ्री प्लस, यहाँ पे सी ओ ओ माइनस, यहाँ पे एच, बट ये जो है ये मिरर इमेजेस तो होंगे, मगर इसमें कभी भी ये सुपर इंपोज, ये आसानी से सुपर इंपोज हो जाएंगे, ये नॉन सुपर इंपोजेबल नहीं होंगे, ठीक है। तो इन्हें, इनमें कभी भी, अ, इनएंशियोमर वाली रिलेशन होगी नहीं, तो इसे हम कह देंगे क्या, सिंपली इस, इस, इसको हम कह देंगे दिस मॉलिक्यूल इज अकायरल, ठीक है। Glycine is an example of achiral amino acid, मतलब ये जो कार्बन है ये कायरल नहीं है। लेकिन ग्लाइसिन के अलावा कोई भी हो जहां पे आर हाइड्रोजन नहीं है और चार अलग-अलग ग्रुप्स प्रेजेंट है, तो इस सेंट्रल कार्बन को हम कहते हैं कायरल कार्बन, इसे हम कहते हैं कायरल कार्बन। ये मॉलिक्यूल भी कहीं ना कहीं कायरल होता है और इसके जो मिरर इमेजेस होते हैं, इसके जो मिरर इमेजेस होते हैं, ये मिरर इमेजेस कैसे होते हैं, नॉन सुपर इंपोजेबल, एक दूसरे पे सुपर इंपोज नहीं होते। और इसीलिए जो ए कायरल जितने सारे आपके अपार्ट फ्रॉम, सॉरी ए कायरल बोल रहा हूं मैं, जितने सारे आपके कायरल amino acids होते हैं, ठीक है, जैसे मैं एक जनरल फॉर्म में बता दूं, यहां पे आपका एलानिन का एग्जांपल ले लेता हूं, कायरल amino acid में मैं एलानिन का एग्जांपल ले लेता हूं। यहां पे hydrogen NH three plus R group, R group में मैं यहां पे सी एच थ्री बना दूंगा और यहां पे सी ओ ओ माइनस, ये मैंने बना दिया एलानिन। एलानिन का यहां पे आप एक मिरर इमेज बनाओगे, C O O minus C H three NH3 plus and यहाँ पे H। इसको जब आप ऐसे ही उठा के लाने की कोशिश करोगे, चलिए मैं थोड़ा उठाने की कोशिश करता हूं इसे, इसको यहां पे हम पकड़ेंगे और यहां से उठा के लाने की कोशिश करेंगे। चलिए मैं वैसे मिरर को भी उठा लाया, लेकिन देखिए अगर मैं ऐसे यहां ऐसे नहीं रखूंगा तो कभी भी ये सुपर इंपोज नहीं करेंगे। This is an example of non superimposable mirror image. बहुत ही सिंपल, मैंने करके दिखा दिया आपको। तो बात यह है ओवरऑल कि ये है नॉन सुपर इम्पोजेबल मिरर इमेजेस और इन्हीं को हम कहते हैं, और ऑब्वियसली ये जो कार्बन है ये कायरल है, इसे ही हम कहते हैं इनैंशियोमर्स, इसे ही हम कहते हैं इनैंशियोमर्स। और जैसा कि आपने सुना होगा D and L form, D form, L form. दोस्तों ये डी और एल जो है ये एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशंस होते हैं, इसका small d and small l से कोई लेना देना नहीं होता। स्मॉल डी और स्मॉल एल रिप्रेजेंट करता है ऑप्टिकल एक्टिविटी को, यानी प्लेन पोलराइज्ड लाइट को वो या तो क्लॉकवाइज घुमाएगा या तो एंटी क्लॉकवाइज घुमाएगा। अगर एंटी क्लॉकवाइज घुमाता है नेगेटिव या फिर लीवो रोटेटरी कहते हैं, अगर क्लॉकवाइज घुमाता है तो हम उसे कहते हैं पॉजिटिव क्लॉकवाइज या डेक्स्ट्रो रोटेटरी। ये है आपका ऑप्टिकल एक्टिविटी का फंडा। यहां पे इनैंशियोमर्स को जो हम बताते हैं वो हम डी फॉर्म और एल फॉर्म के रूप में बताते हैं, D amino acids, L amino acids, ठीक है। और ये जो है ये इनका एब्सोल्यूट, ये इनका एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन होता है, ये इनका एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन होता है। दोनों में डिफरेंस है। ये ऑप्टिकल एक्टिविटी के लिए स्मॉल डी स्मॉल एल और कैपिटल डी कैपिटल एल जो है ये एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन के लिए होता है। दोनों में कंफ्यूज मत करिएगा, ठीक है। Is it clear everybody यहां तक? फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए, अब हम आगे बढ़ जाएंगे। तो एक सवाल है मेरा इससे पहले, नेचर में जितने ये amino acids पाए जाते हैं ज्यादातर मोस्ट एबंडेंट, सबसे ज्यादा कौन से पाए जाते हैं amino acids, डी फॉर्म या L form? D amino acids या एल amino acids बताइए। Okay good, L amino acids. L amino acids आपको ज्यादातर देखने मिलते हैं, लेकिन कुछ डी amino acids भी देखने को मिलते हैं, ध्यान रखिएगा, यहीं बता देता हूं। डी amino acids ये आपको देखने मिलते हैं पेप्टिडोग्लाइकन, जो कि बैक्टीरियल सेल वॉल में, mainly gram gram positive bacteria के सेल वॉल में पाया जाता है। उसमें आपने सुना होगा नाग और नाम के बारे में, N acetyl glucosamine, N acetyl muramic acid, है ना, ऐसे करके इनके बीच में बॉन्ड होता है, नाग नाम, इस तरीके से। इस नाम के साथ जुड़ा हुआ होता है एक टेट्रापेप्टाइड, कभी कभार पांच भी होते हैं। तो यहां पे जो ये टेट्रापेप्टाइड होता है, यहां पे आपको कभी कभार डी एलेनिन, ठीक है, फिर आपको डी ग्लूटामेट, इस टाइप के डी amino acids भी देखने को मिल जाते हैं। बट ऑब्वियसली ये रेयर है, ज्यादातर जो नेचुरली आते हैं वो सारे एल amino acids होते हैं। हम यहां पे एल amino acids की बातें करेंगे, ठीक है। लेकिन हाँ, डी amino acids भी पॉसिबल हैं और एग्जिस्ट भी करते हैं, ऑल्दो एबंडेंस इसकी ज्यादा होती है एल amino acids की, ठीक है, डी वाले रिलेटिवली कम मिलते हैं, ठीक है। और कहां मिलते हैं ये मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी, ठीक है। चलिए अब मुद्दे की बात पे आते हैं, स्ट्रक्चर पे। स्ट्रक्चर पे आने से पहले मैं एक छोटा सा चीज बता दूं। अगर हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड है, इसे हम क्या कहते हैं? केमिस्ट्री की भाषा में हम इसे कहते हैं फंक्शनल ग्रुप। फंक्शनल ग्रुप से जुड़ा हुआ जो पहला कार्बन होता है, ध्यान दीजिएगा, पहला कार्बन क्या कहलाता है? इसे हम कहते हैं अल्फा। नंबरिंग हमेशा याद रखिएगा, पहले अल्फा होता है, जैसे आप एबीसीडी कहते हो ना, ए बी सी डी ई ऐसे, वैसे ही यहां पे alpha beta gamma delta epsilon. ये गामा जो है इसके जैसा नहीं दिखता, बाकी सब तो आपको एक ही जैसा दिख रहा होगा, ठीक है। इस तरीके से हम आगे चलते हैं, बस ए बी सी डी ई तक ध्यान रखिएगा।
यानी इससे जो अगला कार्बन जुड़ा रहेगा उसे कहेंगे बीटा कार्बन, इससे अगला जो जुड़ा रहेगा इसे कहेंगे हम गामा, इसके बाद वाले को डेल्टा, इसके बाद वाले को एप्सिलॉन। काम आएगा इसीलिए बता रहा हूं, काम आएगा स्ट्रक्चर्स में इसीलिए बता रहा हूं, ठीक है। तो फंक्शनल ग्रुप के पास जितने भी जुड़े हुए कार्बन होते हैं उनको इस तरीके से हम नंबरिंग करते हैं। ये आईयूपीएसी का नंबरिंग नहीं है दोस्तों, अगर हम आईयूपीएसी नंबरिंग कर रहे होते तो इस कार्बन को भी काउंट कर रहे होते। आईयूपीएसी का नंबरिंग कहता है वन टू थ्री, इसके यहीं से चालू कर दो, उसे अल्फा बीटा से कोई लेना देना नहीं होता। अल्फा बीटा जो है पुराना तरीके का नॉमेनक्लेचर था, लेकिन उसी को हम कहीं ना कहीं आज भी यूज करते हैं। इसीलिए दोस्तों इन amino acids को, जो आप मेन amino acids जिन्हें आप पढ़ते हो, वो आपके अल्फा amino acids होते हैं। अब पता चला क्यों अल्फा amino acids, क्योंकि यार यहां पे जो कार्बन है ये अल्फा कार्बन है, क्योंकि इसी से कार्बोक्सिलेट भी जुड़ा हुआ है, इसी से अमाइनो ग्रुप भी जुड़ा हुआ है, इससे जुड़ा हुआ है एच, इससे जुड़ा हुआ है आर। अभी जो मैंने स्ट्रक्चर बनाया, अभी तक मैंने tetrahedral three D structure, real structure बना रहा था मैं, अभी जो मैंने बनाया ये फिशर नाम के एक साइंटिस्ट का दिया हुआ प्रोजेक्शन है, उनका एक तरीका है, इंटरप्रिटेशन है स्ट्रक्चर्स को ड्रॉ करने का, इसे हम कहते हैं फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूला। और स्ट्रक्चर्स को आसानी से बनाने के लिए हमें फिशर प्रोजेक्शन ही बनाना पड़ेगा, ठीक है, हम फिशर प्रोजेक्शन ही बनाएंगे, ठीक है। तो ये है general structure of amino acid. ये जो आर ग्रुप है इसमें जनरली कार्बन्स वगैरह होते हैं, एक्सेप्ट फॉर ग्लाइसिन, क्योंकि ग्लाइसिन के केस में यहां पे हाइड्रोजन होता है। बाकी जितने amino acids हैं उनका स्ट्रक्चर अब हम याद करना सीखेंगे, ठीक है, उनका स्ट्रक्चर अब हम याद करना सीखेंगे, बनाना सीखेंगे। मैं याद करना कभी बोलता नहीं हूं क्योंकि इट्स नॉट ऑलवेज मेमोराइजिंग। अगर आप चीजों को थोड़ा अप्रिशिएट करो, थोड़ा सा समझने की कोशिश करो, गहराई में जाओ, तो वो अपने आप याद हो जाता है। किसी चीज के पीछे आप भागोगे तो वो आपको मिलेगा नहीं, आप डेप्थ में जाओ, अपने आप आपको वो चीजें आ जाएंगी, मैं ये मानता हूं, ठीक है। तो दोस्तों अब हम समझते हैं स्ट्रक्चर्स। मैं यहां पे स्ट्रक्चर्स बनाऊंगा, फिर मैं आपको नाम बताऊंगा, थोड़े अलग तरीके से करते हैं, ठीक है। जनरली मैं क्या करता हूं, आपको नाम बता देता हूं, नाम बताने के बाद उसका स्ट्रक्चर बता देता हूं। मैं यहां पे लाइन से स्ट्रक्चर्स बनाऊंगा, आप उसे पहचानने की कोशिश करेंगे और फिर मैं उसे, फिर मैं उसे डिस्कस करूंगा। थोड़ा एंगेजिंग बनाते हैं क्लास को, ठीक है। एवरीबॉडी रेडी? थोड़े अलग तरीके से हम अब चीजों को पहचानना सीखते हैं। मैंने बोला, मैं बस हेडिंग लिख दूंगा कि चलिए मैं अभी बनाऊंगा स्ट्रक्चर्स of non polar amino acids. Non polar amino acids के स्ट्रक्चर्स मैं बनाऊंगा अभी। नॉन पोलर amino acids में मैंने एक स्ट्रक्चर बनाया। देखिए मैं बेसिक ढांचा हर जगह सेम रखूंगा, पहला इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है। Basic structure will remain the same except for proline, ठीक है। मतलब मैं यहां पे एक डंडा इधर बनाऊंगा, एक इधर बनाऊंगा, ठीक है, इतना मैंने बना लिया। और इसके बाद मैंने यहां पे इस कार्बन को मैंने लिख दिया है भाई ये मेरा अल्फा कार्बन है, यहां मैंने सी लिख दिया ऐसे करके, और ये मेरा अल्फा कार्बन है, इतना मुझे पता है, ये मेरा अल्फा कार्बन है। यहां पे मेरे पास हाइड्रोजन है, भाई ऊपर नहीं, चलिए आ, कैसे भी आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पे H हमने लिख दिया, ये आपका हाइड्रोजन है, ये फिक्स्ड है। इसके बाद यहां आपका NH3 plus है, यहां COO minus है। इस स्ट्रक्चर को मैंने फिक्स्ड कर दिया, सबके लिए मैंने फिक्स्ड कर दिया। अब मैं यहां पे चेंजेस करूंगा, आर ग्रुप में चेंजेस करूंगा, जैसा कि आपको पता है। तो मैं क्या करता हूं, इस पूरे चीज को कॉपी करता हूं एंड अब मैंने इस पार्ट को एक कांस्टेंट स्ट्रक्चर बना दिया और इसी स्ट्रक्चर को मैं अब रेप्लिकेट करूंगा, इसे रेप्लिकेट करूंगा एंड आप मेरे साथ साथ इसे बनाते भी चलिए एंड मुझे बताते भी चलिए कौन सा स्ट्रक्चर है। यहां पे आर ग्रुप में मैं वेरिएशंस कर रहा हूं। मैंने बोला एक काम करते हैं, मैंने बोला यहां पे आप H बैठा दो, तो इट इज वेरी इजी। बताइए ये कौन सा अमाइनो एसिड है? फर्स्ट अमाइनो एसिड कौन सा है जो मैंने अभी बनाया structure? Everybody come on, let's keep it interactive. Very good, ये तो मैंने ही बता दिया था, ये है ग्लाइसिन। अब ग्लाइसिन में मुझे दिखा ये तीन लेटर, पहले के तीन लेटर, ध्यान दीजिएगा, पहले के तीन लेटर, तो मैंने बना दिया इसका एक शॉर्ट फॉर्म यानी थ्री लेटर कोड, जिसे मैंने कहा ग्लाई। और इसका भी मैंने एक वन लेटर कोड बनाया जिसे मैंने कहा जी। डन, सिंपल। तो हम थोड़ा बैकवर्ड चल रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट मैं स्ट्रक्चर दूंगा आपको, नेक्स्ट स्ट्रक्चर की बात हम करेंगे। यहां पे मैंने क्या किया, जस्ट अ मोमेंट, अब मैं वापस इस स्ट्रक्चर को लाता हूं। यहां मैंने क्या किया, मैंने एक गोला बना दिया। ध्यान दीजिएगा, ये गोला मैं बार बार बनाऊंगा, ठीक है। ये व्हाइट बॉल जो मैं बनाऊंगा, इसका मतलब क्या है? हाँ, पहला ग्लाइसिन था, यस। ये कभी भी अगर आपको ऐसे करके व्हाइट बॉल दिखे, मतलब मैं जिस तरीके से आपको याद करना सिखा रहा हूं उस हिसाब से आप हमेशा याद रखिएगा, इस चीज का मतलब है जो कि आपको दिख नहीं रहा है वो है हाइड्रोजन। ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन। यहां पे क्या है, दो हाइड्रोजन है, ऐसे और ऐसे। इस चीज को हम कहेंगे CH2 group, इस चीज को कहेंगे CH3। इस तरीके से मैं सिंपल याद रखने के लिए आसान आपको सिर्फ कार्बन जो है वो इस तरीके से बताऊंगा। जो रिमेनिंग दो वैलेंसीज होंगे, तीन वैलेंसीज होंगे कार्बन के, वो आप हाइड्रोजन से भर देना। इतना काम आपको खुद करना है, ठीक है। तो मैंने यहां पे सिर्फ एक बॉल बनाया, यानी व्हाट इज दिस, ये एक CH3 group है। इस अमाइनो एसिड का नाम क्या है? आप इस तरीके से बनाओगे चीजें आसान बनेंगी आगे, क्योंकि कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर्स आ रहे हैं। Yes, second one, second amino acid कौन सा है? नाइस, सेकंड अमाइनो एसिड है एलेनिन। ये है एलेनिन। चेहरे से पहचान लीजिए। इंसानों का नाम आप कैसे याद रखते हो? एक बार चेहरा देखते हो, नाम याद करते हो, भूल गए फिर से देखते हो, अच्छा नाम क्या है तुम्हारा, पूछिए और याद रखिए, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो this is your alanine. Alanine को शॉर्ट में लिखेंगे ए एल ए एंड इसका भी शॉर्ट फॉर्म बनाएंगे ए। तो ये हो गया three letter code, one letter code मैं साथ साथ लिखता चल रहा हूं, ठीक है। अब तीसरे स्ट्रक्चर पे आते हैं, तीसरे स्ट्रक्चर पे आते हैं। तीसरा स्ट्रक्चर में मैं क्या बनाऊंगा, ध्यान दीजिएगा, यस, तीसरे स्ट्रक्चर में मैं करूंगा एक उल्टा वी बनाऊंगा इस तरीके से। आपको सिर्फ इतना करना है, मैं जो जो चीजें कर रहा हूं आपको बस उतना उतना करते चलना है मेरे साथ साथ, ठीक है। तो यहां पे क्या किया मैंने, सिर्फ ये ग्रुप रखा, यहां पे मैंने ये वाला ग्रुप रखा, ये है मेरा आर ग्रुप। इस चीज को हम क्या कहेंगे, देखिए उल्टा वी मैंने हिंट दे दिया यहीं पे, यही सबसे बड़ा हिंट था। ये किसका स्ट्रक्चर है, ये किसका स्ट्रक्चर है, जल्दी से।
ये स्ट्रक्चर जो है उल्टा वी वाला structure, this is the structure of V for valine. ऐसे वी लिखिए और वी को उल्टा कर दीजिए, this is your valine. Valine के लिए 3 लेटर कोड इज यस वी ए एल, और यहां पे ऑब्वियसली 1 लेटर कोड वी है। ये बहुत सिंपल है। यहां पे नॉन पोलर, अब आप समझ रहे हैं, मैंने ये नहीं बोला कि नॉन पोलर ये होते हैं। आप देखिए स्ट्रक्चर्स, क्या इसमें कुछ ऐसा है जिसमें चार्ज है? नहीं यार, कार्बन है, हाइड्रोजन है, सारे हाइड्रोकार्बन चेन्स हैं, यानी ये हाइड्रोफोबिक होंगे, यानी ये नॉन पोलर हैं तो ये काफी हद तक हाइड्रोफोबिक नेचर के होंगे। इनमें से जिनमें ज्यादा कार्बन हैं, लंबे लंबे चेन्स हैं, those will be hydrophobic amino acids. इस तरीके से स्ट्रक्चर देख के पहचानना होता है, है ना। हाइड्रोफोबिक है आप क्यों मान लो, है ना, आप मानोगे क्यों? आप देखिए स्ट्रक्चर को और फिर डिटरमाइन कीजिए, अच्छा हाँ इसलिए है ये, ठीक है। तो ये हो गया आपका वैलिन। इसके बाद अगले स्ट्रक्चर्स पे आते हैं। अभी भी मैं बात करूंगा नॉन पोलर के बारे में ही, नॉन पोलर amino acids के बारे में। नेक्स्ट स्ट्रक्चर जो हम देखेंगे, नेक्स्ट स्ट्रक्चर यानी हमारा फोर्थ स्ट्रक्चर, फिफ्थ स्ट्रक्चर और सिक्स्थ स्ट्रक्चर, ठीक है। स्ट्रक्चर नंबर 4, 5, 6। मैं जल्दी से तीनों स्ट्रक्चर्स को बनाऊंगा, आपको तीनों को पहचानना पड़ेगा, ठीक है। पहला मैं बनाऊंगा एक वाई, इस तरीके से मैंने एक वाई बनाया, ये है हमारा वाई, ये है हमारा सी, ये है हमारा वाई, ये है हमारा सी, और एक मैंने बनाया यहां पे एक गोला बनाया और यहां पे एक बेंजीन रिंग बना दिया। The order is not very important Deepanshi, ठीक है, ऑर्डर बहुत ज्यादा जरूरी नहीं है, लेकिन हाँ इस ऑर्डर में रखो तो इजी पड़ता है। मैं उसी सीक्वेंस में बता रहा हूं ताकि आपको याद रहना रखना इजी पड़े, ठीक है। चलिए, तो ये तीन स्ट्रक्चर्स हैं, मुझे आप कमेंट में बताइए 4 5 6 कौन कौन से स्ट्रक्चर्स हैं। थोड़ा स्पीड अप करते हैं अब। 4 5 6 कौन कौन से स्ट्रक्चर्स हैं? ये है आपके साइड चेन्स, बताइए 4 क्या है, 5 क्या है, 6 क्या है। Waiting for your answers everyone.
यस, पहला वाला क्या है? पहला वाला जो है वो है हमारा leucine. Fourth is leucine, next is isoleucine. बिल्कुल सही, आप देख सकते हैं ये दोनों कहीं ना कहीं आइसोमर्स हैं, ये दोनों आइसोमर्स हैं, ये चार कार्बन वाला ही है, है तो यहां चार ही कार्बन्स, लेकिन ये आइसोमर्स हैं एक दूसरे के, इसीलिए तो ये ल्यूसिन या आइसोल्यूसिन। ये क्या है यहां पे जो आपको दिख रहा है? यस, ये है फिनाइल एलानिन, ये है फिनाइल एलानिन, ठीक है, ल्यूसीन, आइसोल्यूसिन, फिनाइल एलानिन। अब हमने देखा कि यार इसका नाम रखते हैं ल्यूसीन को, मैंने बोला चलो ल्यूसीन के लिए हमने रख दिया एल ई यू इतने से के लिए, और फिर मैंने बोला इससे रख देते हैं एल। आइसोल्यूसिन के लिए मैंने बोला देखो आइसो लिखेंगे तो अजीब लगेगा, आई और ल्यूसीन का एल ई, फिर हमने क्या किया दोनों को मिक्स करके लिख दिया I L E, isoleucine, और इसके लिए हमने बना दिया आई, सिंपल, ठीक है। तो अभी तक हम क्या देख चुके हैं, जी ए वी, फिर एल आई, और उसके बाद हम क्या देखेंगे, फिनाइल एलानिन। फिनाइल एलानिन में मैंने बोला इससे जो है हिंदी का फ का आवाज आता है, और मैंने बोला फ एफ जैसा लगता है, इसीलिए हमने क्या किया, पहले तो इसका थ्री लेटर कोड में हमने कर दिया पी एच ई, ये तो पी एच ई था, लेकिन उसके बाद हमने इसका वन लेटर कोड में पी नहीं रखा, हमने इधर रख दिया एफ। क्यों? क्योंकि पी से एक प्रोलीन भी था, वो तो प जैसा सुनाई दे रहा था, ये फ जैसा सुनाई दे रहा था, इसीलिए हमने इसको ना, इसका नाम रख दिया फिनाइल एलानिन एफ, ठीक है। Is it clear? ये है आपके leucine, isoleucine and phenyl alanine, तीनों इनके थ्री लेटर कोड्स एंड इनके वन लेटर कोड्स। अब, अब हम देखते हैं अगले तीन स्ट्रक्चर्स, ठीक है। अब हम देखते हैं अगले तीन स्ट्रक्चर्स, ठीक है। यहां पे सेवन एट नाइन। ये जो नाइन्थ वाला है ये हमारा स्पेशल केस है, इसको बाद में देखते हैं, ठीक है। तो अब हम क्या देखेंगे, एक देखेंगे, एक हम लिखेंगे यहां पे स्ट्रक्चर बनाते हैं। यहां पे मैं लिखूंगा एक एस, ध्यान दीजिएगा, एक एस का आउटलाइन बनाऊंगा, ऐसे ऐसे, यहां पे मैं खाली जगह छोड़ दूंगा और ऐसे यहां पे मैं बनाऊंगा एक एस, समझिएगा एस के अंदर एक थंडर जैसा सिंबल बनेगा और यहां पे एस लिखोगे आप, बस यही आपको बनाना है इस तरीके से। Is it clear? इस तरीके से आपको एक थंडर जैसा स्ट्रक्चर बनाना है और ये बन जाएगा आपका, ये बन जाएगा कौन सा अमाइनो एसिड, आप मुझे बताएंगे। ये है साइड चेन इस केस में, ये है साइड चेन। अब एक और बना देता हूं। इस केस में क्या होगा, इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा। यहां पे ऐसे करके हम बनाएंगे, फिर यहां पे ऐसे करके ये बनाएंगे, ये बनाएंगे, ये बनाएंगे, ये बनाएंगे, ये, ये, ये और ये, ठीक है, समझिएगा ऐसे। फिर इसके बाद हमने क्या किया, ऐसे ऐसे, यहां पे डबल बॉन्ड क्योंकि एक बेंजीन रिंग है और यहां पे ऐसे करके कंटिन्यू हो रहा है ये। ओके ग्रेट, आंसर आ गया। ये क्या है, ये कौन सा स्ट्रक्चर है, ये है पहला वाला, सेवेंथ वाला, दैट इज मिथियोनिन। दोस्तों यहां पे आपको एक थायो वर्ड दिख रहा है क्या? थायो वर्ड, एक्चुअली बात यही है, ये थायो जो है सल्फर के लिए यूज होता है। और यहां पे अगर आप ध्यान से देखें, अगर हमारे पास कार्बन ऑक्सीजन कार्बन होता तो इस चीज को हम कहते हैं ईथर। इस ग्रुप को क्या कहेंगे? ये ऑक्सीजन वाला ईथर तो है नहीं, ये सल्फर वाला ईथर है। जैसे कार्बन सल्फर कार्बन, अगर इस तरीके से रहे तो इस चीज को हम क्या कहते हैं? थायो ईथर। बड़ा ही सिंपल है। यस, जो अगला स्ट्रक्चर है दिस इज ऑफ ट्रिप्टोफैन। ये है ट्रिप्टोफैन, ये भी काफी इंपॉर्टेंट। एंड जो अगला मैं बनाने जा रहा हूं ये अलग है, ये अलग है यानी अलग किसका स्ट्रक्चर था मैंने बताया था, प्रोलीन का स्ट्रक्चर है ना। प्रोलीन का स्ट्रक्चर मैंने बोला था कि प्रोलीन का स्ट्रक्चर थोड़ा अलग होता है। एंड प्रोलीन एक अमाइनो एसिड नहीं, वो एक इमिनो एसिड होता है, ठीक है, वो एक सच्चा अमाइनो एसिड नहीं होता। यहां पे एक्चुअली आप अगर देखेंगे तो सिंपल है स्ट्रक्चर, कुछ डिफिकल्ट नहीं है। मैंने बोला यहां पे आप एक कदम चलिए, दूसरा कदम चलिए, तीसरा कदम चलिए और फिर वापस यहीं पे जुड़ जाइए। एक कदम, दूसरा कदम, तीसरा कदम और वापस जुड़ जाइए।
एंड यहां पे एक पॉजिटिव चार्ज लगा दीजिए। This is the structure of proline, as simple as that, इतना ही सिंपल है, ठीक है। ये है आपका प्रोलीन। नंबरिंग अगर, नंबरिंग वगैरह अगर आपको करना है तो हमेशा यहां, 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 ये जो एक रिंग है, ये जो आपको रिंग दिख रहा है, ये एक फेमस रिंग है। एक्चुअली ये रिंग जो है, ये रिंग अगर आप देखोगे, ऐसे रिंग को हम एक नाम से जानते हैं, इस रिंग को हम कहते हैं पायरोलिडीन। ध्यान दीजिएगा, इसे हम कहते हैं पायरोलिडीन ग्रुप, ठीक है। क्या है ये? पायरोलिडीन ग्रुप, ठीक है। और अगर आप इसमें देखो, इसमें, इसमें स्पेसिफिकली इसमें, ये तो आपको एक बेंजीन दिख रहा है, ये वाला जो आपको यहां पे जो एक पार्ट दिख रहा है ना, दो पार्ट्स एक्चुअली जुड़े हुए हैं, एक बेंजीन जुड़ा हुआ है और एक यहां पे ऐसे करके आपको एनएच ग्रुप जुड़ा हुआ है। ये जो है ये पायरोल होता है, ये पायरोल होता है। पायरोल और बेंजीन दोनों मिलके जब इस तरीके से होते हैं ना एक साथ, इस चीज को, इस पूरे चीज को हम कहते हैं इंडोल, इसे हम कहते हैं इंडोल, ठीक है। इधर इधर कोई नंबरिंग होती नहीं है। यहां पे अगर हम नंबरिंग करें तो ये, ये, ये वन टू थ्री इस तरीके से, एंड फिर वन टू थ्री इधर से नंबरिंग होती है, फिर यहां से फोर फाइव सिक्स सेवन इस तरीके से हम नंबरिंग करते हैं इसका, ठीक है। एकदम यहां से घूमते हुए चले जाते हैं। ये हो गया आपका ट्रिप्टोफैन का structure. This is the structure of tryptophan. समझ आया? ये पूरा पार्ट जो है ये आपका साइड चेन है। यहां आपको दिख रहा है एरोमेटिक सिस्टम, इससे पहले आपको यहां पे भी दिखा aromatic system, phenyl alanine, benzene ring दिखा था। तो ये जो है ये एरोमेटिक है, ये भी, ये जो मैंने अभी बनाया ये भी एरोमेटिक है। और यहां पे ये आपको मैंने पहले ही बता दिया था कि ये एक सेकेंडरी अमाइनो ग्रुप है, या फिर इसे हम इमिनो ग्रुप भी कह सकते हैं, क्योंकि नाइट्रोजन के साथ दो आर ग्रुप्स जुड़े हुए हैं, दोनों तरफ से वो कार्बन से अटैच्ड है। Is it clear? तो ये जो तीसरा वाला है दिस इज प्रोलीन, ठीक है, क्लियर है। तो एक चीज देखिएगा, अगर ये वाला पार्ट मैं बनाऊं ना, इस पार्ट को थोड़ा सा मैं कलर कर दूं तो आपको एक शेप दिखेगा, एक शेप दिखेगा, उसी से आपको आइडिया मिल जाएगा कि मैं किस चीज की बात कर रहा हूं। नीचे से अगर आप देखोगे तो ये एक डब्ल्यू बना रहा है, नीचे से एक डब्ल्यू जैसा बना रहा है। मिथियोनिन तो बड़ा ही सिंपल है, मिथियोनिन के लिए आप एमईटी लिखो, एंड उसके बाद आप लिख दो एम, ये हो गया आपका मिथियोनिन। ट्रिप्टोफैन के केस में हम इसे शॉर्ट में टीआरपी लिखेंगे एंड यहां पे हम लिख देंगे डब्ल्यू। डब्ल्यू क्यों? क्योंकि यहां पे हमें एक डब्ल्यू जैसा शेप दिख रहा है, ठीक है। एंड प्रोलीन के केस में बड़ा ही आसान, प्रोलीन को लिखिए प्रो और यहां पे लिख दीजिए P. Is it clear everyone? यहां तक हम सारे स्ट्रक्चर्स को हाथ से बनाना सीख रहे हैं, किसमें कौन सा ग्रुप है क्या नहीं है, ये सब कुछ सीख रहे हैं, ठीक है। यहां तक I hope सबको समझ में आया। अच्छा, एक छोटी सी बात, एक ग्रुप के बारे में पहले थोड़ा बता दूं। इस तरीके से जब कभी भी ऐसे करके आपका एक दो तीन कार्बन है और ये इस तरीके से जुड़ा हुआ है, इस पूरे ग्रुप को हम क्या कहेंगे? इसे हम कहते हैं N propyl group. N propyl group, propyl तो है ही, तीन कार्बन है, प्रोपाइल है, मगर एन प्रोपाइल कहते हैं। जब इस तरीके से जुड़े, जब बीच में से जुड़े ऐसे, इसे हम कहेंगे, इसे हम कहेंगे आइसोप्रोपाइल ग्रुप। तो दोस्तों अब मुझे बताना नहीं पड़ेगा कि वैलिन में कौन सा ग्रुप पाया जाता है, ठीक है, आपको खुद आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। ये हो गया आइसोप्रोपाइल। मैंने बोला अब अगर चार कार्बन रहे तो, चार कार्बन रहे तो एक तो ऐसे सीधा सीधी जुड़ सकता है, इस तरीके से जुड़ सकता है, तो इस चीज को हम क्या कहेंगे, इस ग्रुप को हम क्या कहेंगे, N butyl group, N butyl group. अगर मैंने बोला कि चलिए यहां आप दूसरे कार्बन, दूसरे कार्बन के साथ जोड़ के दिखाओ, ऐसे करके अगर रहे तो, ऐसे अगर जुड़ के रहे तो इसे हम कहेंगे सेक ब्यूटाइल ग्रुप, इसे कहेंगे सेक ब्यूटाइल। दोस्तों सेक ब्यूटाइल आपने शायद देखा होगा, थोड़ा घुमा के देखिए, ये एक्चुअली वही सी वाला स्ट्रक्चर है। किसका स्ट्रक्चर? आइसोल्यूसिन का, ये आइसोल्यूसिन का स्ट्रक्चर है, ठीक है। ये सेक ब्यूटाइल। एक और हो सकता है ब्यूटाइल में, एक और तरीका हो सकता है कि चार कार्बन इस तरीके से एक वाई के फॉर्म में अरेंज्ड हो, एक वाई के फॉर्म में अरेंज्ड हो, और यहां आते हैं दो पॉसिबिलिटीज, वेरी इंपॉर्टेंट, मैं इसे दो पार्ट्स में आपको समझाता हूं, ठीक है। देखिएगा, मैंने बोला अगर इस कार्बन से जुड़ा हुआ है और इस कार्बन से जुड़ा हुआ है, दोनों तरीके से जुड़ सकते हैं ये ग्रुप्स। अगर ये एजेस से जुड़ा हुआ है तो इसे हम कहेंगे कौन सा ग्रुप, आइसोब्यूटाइल। अगर यहां बीच में से जुड़ा हुआ है तो इसे हम कहेंगे टर्शियरी ब्यूटाइल।
बहुत इंपॉर्टेंट है। Tertiary butyl, isobutyl, N butyl, sec butyl, ये सारी चीजें हैं, ये सारे ग्रुप्स होते हैं। यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट आइसोब्यूटाइल, आइसोप्रोपाइल और सेक ब्यूटाइल। आइसोब्यूटाइल किसमें होता है? आइसोब्यूटाइल किसमें होता है? ये होता है आपके ल्यूसीन में। और सेक ब्यूटाइल किसमें होता है? ये होता है आपके आइसोल्यूसीन में। क्लियर? ये होता है आपके वैलिन में, आइसोप्रोपाइल। तो ये मैंने कुछ इंपॉर्टेंट ग्रुप्स के बारे में बताया, ठीक है, इंपॉर्टेंट ग्रुप्स के बारे में बताया। ये हो गए हमारे नौ स्ट्रक्चर्स यहां पे, ठीक है, नौ स्ट्रक्चर्स हो गए, मिथियोनिन, ट्रिप्टोफैन, प्रोलीन, ये सब हमने देख लिया। अब, अब क्या होगा, नेक्स्ट हम बात करेंगे, ये हमारे नॉन पोलर वाले हो गए, नॉन पोलर वाले हो गए, हमने सबके स्ट्रक्चर को देखा, कौन कौन से ग्रुप्स मिलते हैं ये भी देखा। अब मैंने बोला देखिए अब आते हैं आपके polar uncharged amino acids. Polar है मगर अनचार्ज्ड है। पोलर मतलब क्या, जैसे आपका कोई OH ग्रुप रहे, OH ग्रुप में क्या हो जाएगा, इसमें ये प्योरली ऐसे हाइड्रोकार्बन जैसा तो नहीं है, इसमें इस पे डेल्टा नेगेटिव, इस पे डेल्टा पॉजिटिव है, यानी कहीं ना कहीं पोलैरिटी है, ये पोलर है, ठीक है। या तो सल्फर है, हाइड्रोजन है, ऐसा भी हो सकता है, ये भी रिलेटिवली इलेक्ट्रोनेगेटिव, इलेक्ट्रोपॉजिटिव, अगेन ये भी पोलर है। तो यहां पे फिर से मैं स्ट्रक्चर्स ड्रॉ करूंगा, फिर से मैं स्ट्रक्चर्स बनाऊंगा। चलिए आपको पहचानना पड़ेगा अगेन। ये मैं तीन स्ट्रक्चर्स यहां पे बनाऊंगा और मैं बोलूंगा यहां पे S T C Y, S T C और वाई के बारे में मैं बात करूंगा। और ये है आपके, अब मैं स्ट्रक्चर्स फटाफट बना रहा हूं। एस के केस में आपको क्या करना है पता है, एक गोला बनाना है और उसके साथ आपको यहां पे OH जोड़ देना है। मैंने बोला यहां पे फिर क्या करना है, टी के केस में, टी के केस में आपको ऐसे करके एक टी बनाना है, ध्यान दीजिएगा, यहां पे आपको एक टी बनाना है, एवरीबॉडी वेरी इंपॉर्टेंट, यहां पे आपको एक टी बनाना है और टी बना के यहां पे आप OH जोड़ दीजिए, इस जगह पे, इस जगह पे OH जोड़ दीजिए, यहां पे एक गोला बना दीजिए और यहां पे एक हाइड्रोजन बना दीजिए। क्या आपने एक चीज नोटिस किया, ये तो हमारा कायरल था ही कार्बन, लेकिन यहां पे एक एडिशनल कायरल कार्बन आ चुका है क्योंकि यहां चार अलग-अलग ग्रुप्स हैं। आप देखिए तो थ्रियोनिन में एक एडिशनल कायरल सेंटर होता है। ऑल्सो ऐसा सिर्फ थ्रियोनिन के केस में नहीं, अगर आप ध्यान से देखें, गौर से देखें तो आइसोल्यूसिन के केस में भी तो ऐसा ही है। यहां एक हाइड्रोजन है तो ये जो पार्ट है ये एक्चुअली कायरल है, ये कायरल है ये वाला कार्बन, यानी यहां पे एडिशनल कायरल सेंटर्स, ऐसे क्वेश्चंस आ चुके हैं कि एक से ज्यादा कायरल सेंटर्स किस किस amino acids में पाए जाते हैं, ठीक है। तो this is very important कि थ्रियोनिन में आपको एडिशनल कायरल सेंटर्स देखने को मिलते हैं।
ये हो गया थ्रियोनिन। अच्छा, मैंने नाम ही बता दिया आपको डायरेक्टली। फिर है सिस्टीन, यहां पे आपको कुछ नहीं करना है। सिस्टीन के केस में बस यहां पे आपको OH के जगह पे SH लगाना है, OH के जगह पे आपको SH लगाना है। इज इट क्लियर यहां तक? तो नाम मैंने क्योंकि बता ही दिया, this is serine, this is threonine and this is cysteine, cysteine, ठीक है, ये आपका सिस्टीन है। अब, अब एक इंपॉर्टेंट बात सिस्टीन को लेकर, सिस्टीन में जो ये एस एच ग्रुप होता है इसे हम कहते हैं थायोल। जैसे इसको आप अल्कोहल कहते हो, इसको आप थायोल कहो, या फिर इसी चीज को जैसे उसको हाइड्रोक्सिल ग्रुप कहते हो, हाइड्रोक्सिल OH को, इस चीज को आप कहोगे सल्फहाइड्रिल। अरे बड़ा आसान है, सल्फर है, हाइड्रोजन है, सल्फहाइड्रिल, वहां हाइड्रोक्सिल, यहां सल्फहाइड्रिल, ठीक है, सल्फहाइड्रिल ग्रुप। ऐसा ही अगर एक दूसरा सल्फहाइड्रिल ग्रुप आ गया और फिर इनके बीच में से ये जो हाइड्रोजन है ये H2 बन के निकल गया। मैंने बोला हाइड्रोजन का रिमूवल क्या कहलाता है? हाइड्रोजन का removal, removal of H2 is called as oxidation. Removal of hydrogen is called as oxidation. और इससे बन गया एक बॉन्ड जिसे हम कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कह देते हैं डाइसल्फाइड बॉन्ड। इसे हम कह देते हैं डाइसल्फाइड बॉन्ड। तो दो सल्फहाइड्रिल ग्रुप्स जब आसपास आते हैं, ये दो अलग-अलग चेन्स में हो सकते हैं, amino acids सेम में हो सकते हैं, ठीक है, और इस तरीके से ये डाइसल्फाइड बॉन्ड्स को फॉर्म करते हैं, ठीक है, इस तरीके से डाइसल्फाइड बॉन्ड्स को फॉर्म करते हैं। अगर ये दो सिस्टीन से ही आए हैं और सिर्फ दो फ्री सिस्टीन्स हैं ऐसे करके, तो इससे जो चीज बनता है, इससे जो स्ट्रक्चर बनता है, इसे हम कह देते हैं, इस चीज को हम कह देते हैं सिस्टाइन, इसे हम कहते हैं सिस्टाइन। ये इसका डाइमर है बेसिकली, इसे हम सिस्टीन कहते हैं। इसमें से ई नहीं होता, इसमें ओरिजिनल नाम में ई होता है, ठीक है, सिस्टाइन से सिस्टाइन, ठीक है। इज दिस क्लियर यहां तक? आई होप दिक्कत नहीं हुआ होगा, मैं धीरे ही चल रहा हूं यहां पे। अब जो वाई है वो बहुत आसान है। वाई में क्या करना है पता है आपको, बनाना है फिनाइल एलानिन, और फिनाइल एलानिन बना के यहां पे बस आपको OH बना देना है। यहां पे बस आपको इसके पैरा पोजीशन पे OH लगा देना है, हाइड्रोक्सिलेशन कर देना है इसका। एक्चुअली जब biochemistry हम इसका पढ़ते हैं तो एक्चुअली हाइड्रोक्सिलेशन ही करते हैं, ठीक है।
तो ये जो OH group containing amino acid है, इसको हम कहते हैं टायरोसिन, इसे हम कहते हैं टायरोसिन। ठीक है, यह है हमारा टायरोसिन। एंड अगर मैं इसका थ्री लेटर और वन लेटर कोड लिखना शुरू करूं, दिस इज सेरीन का एस ई आर और इसे एस लिखते हैं, सिंपल, वो तो मैंने लिख ही दिया यहां पे S already. T H R, this is T, मतलब ये टी एच आर है और इसके लिए हम लिखेंगे टी। सिस्टीन के लिए very simple C Y S, और यहां पे टायरोसिन के लिए भी बहुत आसान टी वाई आर। लेकिन ध्यान दीजिएगा, थ्रियोनिन ने टी को ऑलरेडी कैप्चर कर रखा है, अब इसके पास कोई ऑप्शन नहीं है, वो अगले वाले पे मूव कर जाएगा, यानी वाई पे मूव कर जाएगा। टायरोसिन का सिंबल होता है वाई। ठीक है एवरीवन, इज दिस क्लियर? कोई दिक्कत तो नहीं? अब जल्दी से हम बेसिक amino acids और एसिडिक amino acids, जो कि हमारे it will come under both, classification can be of different types. आप बोलोगे कि आप इंसान हो, आप टीचर हो, आप दोनों हो, तो मैं तो इंसान के क्लास, क्लासिफिकेशन में भी आऊंगा, मैं टीचर के क्लासिफिकेशन में भी आऊंगा, राइट? तो ये बात है, फाइन। तो अब हम आखिरी चीज डिस्कस करते हैं जो कि है हमारे charged amino acids. And charged amino acids में हम बात करेंगे दो चीजों की, एक है एसिडिक, एक है बेसिक। चलिए यहां पे मैं नाम आपको फटाफट बोल ही देता हूं। मैंने बोला एसिडिक के केस में, एसिडिक के केस में आप देते हो और यहां पे आप रखते हो। क्या बोला मैंने? रख दे। बेसिक के केस में रख और एसिडिक के केस में दे। Is it clear? अच्छा, किसी ने ध्यान दिया क्या? मैंने दो स्ट्रक्चर्स एक्चुअली छोड़ दिया था पोलर अनचार्ज्ड में। पोलर अनचार्ज्ड के अभी भी दो स्ट्रक्चर्स बाकी हैं, पोलर अनचार्ज्ड amino acids. और ये मैंने डेलिबरेटली छोड़ा था क्योंकि इसके जैसे ही एग्जैक्ट स्ट्रक्चर होता है एन का और इसके जैसा एग्जैक्ट स्ट्रक्चर होता है, थोड़ा ही सा डिफरेंस होता है किसका, क्यू का। ठीक है, तो इनका स्ट्रक्चर हम पहले देखेंगे, उसके बाद हम बेसिक को देखेंगे एंड हम इस क्लास को कंक्लूड कर रहे होंगे। ठीक है, तो यहां पे सबसे पहले हम क्या देखेंगे, acidic amino acids. Acidic amino acids में फिर से मैं यहां पे स्ट्रक्चर्स को पेस्ट करता हूं। एसिडिक amino acids और पोलर अनचार्ज को एक साथ पढ़ना है, मैं कारण अभी आपको पता चल जाएगा, कारण अभी बताऊंगा।
ठीक है, यहां आ गए ये स्ट्रक्चर्स। मैंने बोला देखिए पहले हम एसिडिक को यहां पे देख लेते हैं और यहां पे कुछ पोलर अनचार्ज को देख लेते हैं। एसिडिक वाले जो होते हैं जनरली इन पे नेगेटिव चार्ज होता है क्योंकि कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप एक एक्स्ट्रा होता है। बेसिक में एक एक्स्ट्रा NH3 प्लस ग्रुप होता है, इसीलिए इसमें पॉजिटिव चार्ज होता है। ठीक है, एसिडिक में जल्दी से स्ट्रक्चर देख लेते हैं। मैंने बोला देखिए कुछ नहीं, यहां पे आप एक गोला बनाओ, गोला बना के आप क्या कर दो, ऐसे करके सी ओ ओ माइनस लिख दो, बस इतना सा। मैंने बोला हाँ बहुत ही सिंपल, इतना ही तो आपको करना है। ये हो गया आपका एक एसिडिक। ये है आपका डी। डी यानी एस्पार्टिक एसिड। एस्पार्टिक एसिड होता है, मैंने उसको एस्पार्टिक एसिड बोला, डी का साउंड आया उसमें। ठीक है, तो एस्पार्टिक एसिड के लिए ऑब्वियसली आप ए नहीं रख पाओगे क्योंकि वो तो एलेनिन लेके चला गया था। तो इसके लिए ये क्या है आपका एस्पार्टेट या फिर एस्पार्टिक एसिड, एस्पार्टेट। ठीक है, इसे हम लिखेंगे ए एस पी और जैसा कि मैंने यहां पे वन लेटर कोड लिख ही दिया, डी है ये। यहीं पे अगर आपको ई का स्ट्रक्चर बनाना है यानी ग्लूटामेट या फिर ग्लूटामिक एसिड, ठीक है, इसके लिए हम लिखेंगे ग्लू और इसे आप एक एक्स्ट्रा ई लगाओगे और ग्लू बना दोगे इसे। क्या करोगे आप, यहां पे ई लगाओगे और ग्लू बना दोगे और सारा इंफॉर्मेशन दिमाग में ग्लू से चिपका लोगे। ठीक है, तो यहां पे कुछ नहीं, इसका बड़ा भाई है, एक एक्स्ट्रा कार्बन आपको बनाना है, आपको इसमें कुछ नहीं करना है, एक एक्स्ट्रा कार्बन आपको बनाना है, बस एक एक्स्ट्रा कार्बन बनाना है और वापस एक सी ओ माइनस कर देना। एक सीनियर है इससे, बस एक साल बड़ा है इससे, ठीक है, इसका इससे एक साल बड़ा है, ये एक्स्ट्रा है। And this is the structure of glutamate. अब मैंने बोला पता है सबसे आसान बात, ये क्या है, ये कार्बोक्सिलेट है। मैंने बोला इसका अमाइड बना दो। अमाइड क्या होता है, सी ओ एन एच टू, जैसे आपका यहां पे सी ओ ओ एच होता है, सी ओ एच होता है, यहां पे मैंने इसे अमोनिया से रिएक्ट कराया किसी तरीके से और यहां पे बेसिकली ये, ये सिर्फ अमोनिया था, एन एच थ्री था, और यहां पे मैंने इसे बनाया सी ओ एन एच टू, ऐसा आप समझ लीजिए। तो यहां पे सी ओ ओ एच ग्रुप ना रह के C O N H two group है, इतना ही सा डिफरेंस है। तो बस आपको बस कॉपी करना है। यहां पे ये किसका स्ट्रक्चर है, एन का। N stands for asparagine, this stands for asparagine, N है यहां पे। एंड यहां पे आपको क्या करना है, वही एक गोला और यहां पे सी ओ ओ माइनस के जगह पे आपको बनाना है सी ओ एन एच टू, और यहां पे वही सेम इसका एक बड़ा, इसी का भाई है ये, ठीक है। यहां पे भी आपको एमाइड बनाना है सी ओ एन एच टू, ये बनाना है आपको C O N H two. Is it clear, is it clear everybody? ये हो गया आपका और ये यहां हो गया।
ठीक है, ये हो गया आपका, यहां पे भी अमाइड, यहां पे भी अमाइड है, एंड इसका नाम जो है ये इसी का भाई है, तो इसका नाम हम क्या रखेंगे, ग्लूटामीन। इसका देखिए यहां पे एस्पार्टेट का भाई एस्पेराजीन और ग्लूटामेट का भाई कौन, ग्लूटामीन, ग्लूटामीन। और ग्लूटामीन जब आपको समझना है उसका, हाँ जब आपको समझना है कि उसका वन लेटर कोड क्या होगा तो आप पूछोगे क्यू, बस यही है आंसर। ठीक है, तो these are the structures of acidic as well as the polar uncharged amino acids जिनमें अमाइड ग्रुप होता है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, अगर आपसे कभी पूछ ले बीटा कार्बोक्सिलेट ग्रुप किसमें होता है, तो मैंने बोला था अल्फा के बाद वाला बीटा होता है इस तरीके से, क्योंकि फंक्शनल ग्रुप मेनली ये था, फिर ये आया और यहां से आप इस तरीके से इसको बीटा करें। ठीक है, ये गामा कार्बोक्सिलेट किसमें होता है, यही सब छोटी छोटी चीजें घुमा फिरा के कभी कभार पूछ लेंगे, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी होगी तो आप कभी गलत नहीं करोगे इस चीज को, कहीं पे भी पूछा जाए आपसे। ठीक है, एंड फाइनली अब हम बात करेंगे आखिरी चीज के बारे में जो है basic, basic amino acids. And basic amino acids में मैंने बोला रख, आर के एच। देखिए एल को तो ल्यूसिन चुरा ले गया था, इसीलिए अगला लाइसिन के लिए बचा है क्या, के। तो लाइसिन के लिए थ्री लेटर हो गया एल वाई एस एंड ये हो गया के। ये हो गया आपका हिस्टिडीन, इसका किसी ने कुछ नहीं चुराया इसीलिए ये हो गया हिज एंड एच तो है ही। आर्जिनिन में मतलब नाम तो वैसे ए से शुरू होता है मगर सारा फोकस तो आर पे ही होता है, तो इसीलिए आर्जिनिन। एंड आर्जिनिन का आपको पता है कि इसका शॉर्ट फॉर्म जो है that is A R G. ये सारे आपके बेसिक amino acids होते हैं। स्ट्रक्चर फिर से मैं यहां पे कॉपी कर दूं, स्ट्रक्चर फिर से मैं यहां पे कॉपी कर दूं जल्दी से, एंड इसको हम जल्दी से बनाना सीख जाते हैं। देखिए यहां पे हम क्या करेंगे, यहां पे हम स्ट्रक्चर्स बना रहे होंगे इन तीनों का। इसके लिए बहुत सिंपल सा चीज है, आप क्या करेंगे, आप तीन कदम चलेंगे, एक दो तीन, ठीक है, आप तीन कदम चलेंगे। तीन कदम चलने के बाद, तीन कदम चलने के बाद आप मर्सिडीज में बैठ जाएंगे। हैं, ये क्या है, मर्सिडीज में बैठेंगे आप। चलिए मर्सिडीज का लोगो बनाइए। ऐसे आपने मर्सिडीज का एक सर्कल बनाया और आपने मर्सिडीज वाला एक ये शेप बनाया। अब मैंने बोला सारे कॉर्नर्स पे आप नाइट्रोजन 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 लिख दो, मर्सिडीज का लोगो नाइट्रोजन आपने लिखा है यहां पे, ठीक है। यहां पे आप नाइट्रोजन के सारे वैलेंसीज पूरा कर दीजिए और इस वाले साइड में आप एक डबल बॉन्ड डाल दीजिए, यहां पे एक एच डाल दीजिए और ये प्लस, ये हो गया NH2। इस ग्रुप को, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रुप है, बहुत हाईली बेसिक ग्रुप होता है, इसे हम कहते हैं गुआनिडीनो ग्रुप।
इसे हम कहते हैं गुआनिडिनो ग्रुप। हाईली बेसिक, तीन तीन नाइट्रोजन, भयानक बेसिक होता है ये। और इसका जो साइड चेन, साइड चेन जो होता है इसका पीके काफी ज्यादा होता है। एंड अगर ये अगले सेशन में मैं इसके बारे में बात करूंगा, 12.5 होता है पीके आर, ठीक है, लगभग 12.5 के आसपास होता है। बात करूंगा इसके बारे में चार्ज ऑन पेप्टाइड के क्लास में। यहां पे, यहां पे क्या है, इसके केस में हम क्या करेंगे, यहां बड़ा अच्छा है, आपको मैंने एबीसीडी सिखाया था, याद है, ग्रीक वाला एबीसीडी, वही आपको करना है। Alpha, beta, gamma, delta, epsilon, and epsilon पे आके आपको बस एक एन एच थ्री प्लस बना देना है। इसीलिए इसका नाम जो है, इसका नाम जो है इसे हम क्या कहेंगे, इस चीज को हम कह देंगे epsilon amino group, epsilon amino group. या फिर कभी कभार घुमा के यही चीज आपसे अगर पूछ लिया गया तो यह कहा जा सकता है कि ब्यूटाइल अमोनियम। देखिए ब्यूटाइल अमोनियम क्यों, क्योंकि चार चार है यहां पे, एक दो तीन चार है, चार और एक अमोनियम, तो ब्यूटाइल अमोनियम भी पूछा जा सकता है, ठीक है। दोनों ही केसेस में we will be talking about lysine. तो लाइसिन का स्ट्रक्चर भी बहुत आसान था, ये तो अल्फा है ही, beta gamma delta epsilon, epsilon पे अमाइनो, खत्म, ये हो गया आपका स्ट्रक्चर। एंड फाइनली हम आ जाएंगे अब आखिरी स्ट्रक्चर पे, दैट इज हिस्टिडीन। हिस्टिडीन में आपको क्या करना है, एक शील्ड बनाना है। चलिए एक शील्ड बनाइए मेरे साथ साथ। शील्ड के दोनों कॉर्नर्स को ऐसे छोड़ दीजिएगा। इसको स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए हमने यहां पे नाइट्रोजन लगा दिया, इस शील्ड को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए हमने नाइट्रोजन लगा दिया, और यहां पे ऊपर की तरफ एक डबल बॉन्ड लगाया और यहां पे एक डबल बॉन्ड लगाया। क्योंकि यहां पे एक डबल बॉन्ड लगाया, मैंने बोला कि चलो यार इस पे पॉजिटिव चार्ज लगा, इस पे पॉजिटिव चार्ज होगा ऑब्वियसली, और यहां पे क्योंकि कुछ है नहीं तो यहां पे हमने एनएच लगा दिया, एक, एक वैलेंसी इसका बचा था तो इसलिए हमने यहां पे ये लगा दिया। इज इट क्लियर यहां तक? ये आखिरी चीज है, बस हम यहीं पे एंड कर रहे होंगे। तो this is, this famous group is known as imidazole. मैं इसे शील्ड कहता हूं, शील्ड की तरह दिखता है इसीलिए। This is your imidazole group. और इमिडाजोल ग्रुप जो होता है इसका नंबरिंग जो होता है, अगर आपको नंबरिंग करना है तो यहां से शुरू करना होता है, एक दो तीन चार पांच, ठीक है, <clears throat> एक दो तीन चार पांच, इस तरीके से नंबरिंग होता है इसका। यह है आपका इमिडाजोल रिंग। और इमिडाजोल रिंग, अच्छा वैसे इसका भी मैं बता दूं, ये भी काफी हद तक बेसिक होता है और इसका जो पीकेआर होता है दैट इज अप्रोक्सीमेटली 10.5, एंड इसका जो पीकेआर होता है दैट इज अप्रोक्सीमेटली 6.0, काफी कम होता है इसका।
This is for histidine, ठीक है, ये हिस्टिडीन के लिए। दोस्तों इससे पहले कि आप आगे बढ़ें, एक छोटा सा एरर हो गया है, मैंने इसे यहाँ पे, अ, मेंशन नहीं किया था। यहाँ पे जो आपको स्ट्रक्चर दिख रहा था ना हिस्टिडीन का, एक छोटा सा अपडेट कीजिए। यहाँ पे आपको एक एडिशनल कार्बन बनाना पड़ेगा, मैं वो मिस आउट कर गया था, इस कार्बन को आपको बनाना पड़ेगा। तो बेसिकली क्या है, कार्बन है, अल्फा कार्बन, अल्फा कार्बन के नीचे एक कार्बन है, फिर आपको ये शील्ड बनाना है, फिर आपको ये शील्ड बनाना है, इस तरीके से ये आपको स्ट्रक्चर बनाना है। ये होगा हिस्टिडीन का स्ट्रक्चर। ये वाला कार्बन मैंने मिस आउट कर दिया था, तो प्लीज इसे अपडेट कर लीजिए, बहुत जरूरी है, इसे अपडेट कर लीजिए, ठीक है। तो क्योंकि वो एक लाइव क्लास था, वहाँ ये मिस हो गया था, जरूर इस चीज को अपडेट कर लीजिएगा, इस वाले कार्बन को हिस्टिडीन के स्ट्रक्चर में। बाकी सब कुछ सही है। Please continue watching the video. अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, इसके लिए भी एक साइड चेन ऑब्वियसली यहाँ पे आयोनाइज हो रहा है तो पीकेआर एग्जिस्ट करेगा। इसके बारे में मैं डिटेल में बताऊँगा आपको, अगले क्लास में आप समझ जाओगे। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है पीकेआर क्या है तो डोंट वरी। पीकेआर जो है इसके केस में दैट इज लगभग 3.9, अप्रोक्सीमेटली 3.9, 4 के आसपास ही हम मान के चलते हैं। और इसके लिए अगर आप देखोगे वैल्यू थोड़ा सा ज्यादा होता है, 4 से थोड़ा ज्यादा, ये 4 से थोड़ा कम, ये 4 से थोड़ा ज्यादा। The PKR for this is 4.07, ऐसा कुछ ये होते हैं पीकेआर वैल्यूज। इसके बारे में हम आगे चल के डिटेल में डिस्कस कर रहे होंगे जब हम charge on a peptide discuss करेंगे। बट फिलहाल Amino Acid Structures ये हैं, स्ट्रक्चर्स को आप प्रैक्टिस कीजिए। जो तरीका मैंने बताया, 1 लेटर कोड, 3 लेटर कोड्स, इन सब चीजों के को भी आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए ताकि आपको ये स्ट्रक्चर्स अच्छे से समझ में आ जाए, याद रह जाए, ठीक है। स्ट्रक्चर्स याद रह जाएँ ये जरूरी है, इसीलिए आपको बनाना सिखाया। Is that fine everybody? ठीक है। अब, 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 अब एक लास्ट चीज, एक आखिरी चीज जो हम डिस्कस करेंगे and we'll be ending the class, वो है दो इंपॉर्टेंट, दो और Amino Acids जो मैंने डिस्कस किया, उसके अलावा दो और मैं डिस्कस करूँगा यहाँ पे। क्या आप बता सकते हैं twenty first and twenty second amino acids कौन कौन से होते हैं? ये तो 20 Amino Acids मैंने बना दिया, यहाँ पे तो मैंने 20 Amino Acids बनाया। क्या आप बता सकते हैं कि ट्वेंटी फर्स्ट और ट्वेंटी सेकेंड कौन कौन से हैं? Twenty first and twenty second.
यस, ये है आपके सामने। अगर आप ध्यान से देखें तो ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो स्ट्रक्चर है, यहाँ पे सेरीन, सेरीन के जगह, सेरीन में क्या, कौन होता है? ओ होता है। सिस्टीन में कौन होता है? एस होता है। उसी एस के जगह पे अगर आपने सेलेनियम ला दिया, एस ला दिया, तो उसी को हम कहेंगे selenocysteine. This is the twenty first amino acid, selenocysteine. And जो पायरोलाइसिन है, जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये एक्चुअली क्या है? ये अल्फा बीटा, अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पे, ये अल्फा है, बीटा है, गामा, डेल्टा, एप्सिलॉन। एप्सिलॉन पे अमाइनो है यानी लाइसिन है। इस लाइसिन पे हमने एक ग्रुप लाया, एक रिंग लाया बेसिकली। ये जो है पायरोल रिंग था, यहाँ पे एक सी एस थ्री एक्स्ट्रा होता है और ये जो है इस तरीके से एक अमाइड बॉन्ड के साथ जुड़ा होता है। This is the structure of pyrrolysine and pyrrolysine is the twenty second amino acid. ठीक है, क्या आप मुझे इसका, वैसे ये एक होमवर्क क्वेश्चन है, जो भी रिकॉर्डेड देख रहे हैं उनके लिए भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा आफ्टर दिस क्लास कमेंट्स में कि इसका थ्री लेटर कोड क्या है दोनों के लिए, three letter codes. This is the first question and one letter code. Also एक और क्वेश्चन कि वैसे मैं एक चीज बता दूँ, ये जो जनरली आप स्टॉप कोडॉन्स देखते हो ना, स्टॉप कोडॉन से ही ये कोड होते हैं, तो ये कौन कौन से स्टॉप कोडॉन से कोड होते हैं? This is the third question. Three letter code, one letter code and the stop codons which code these two amino acids. So these are the 22 amino acids. सारे स्ट्रक्चर्स मैंने यहाँ पे आपको बताया, आपने देखा। आई होप आपको चीजें अच्छे से समझ में आई होंगी, स्ट्रक्चर्स आप बनाना सीख गए होंगे। So that's all for today's class. इसके बाद हमारे इंग्लिश क्लास में हम मिलेंगे परसों यानी फ्राइडे। तब तक प्रैक्टिस करते रहिएगा, ठीक है। हमारे जो भी टेलीग्राम चैनल्स हैं वहाँ पे आप आइए, क्वेश्चंस प्रैक्टिस कीजिए। क्वेश्चंस प्रैक्टिस रेगुलर चल रहा होगा, वहाँ पे क्विजेस चल रहे होंगे, ठीक है। लिंक्स वगैरह आपको मिल जाएँगे यूट्यूब चैनल पे ही, ताकि आप फ्रीली क्वेश्चंस प्रैक्टिस भी कर सको, ठीक है। तो yes, thank you so much for attending the class, जो भी जुड़े थे थ्रू आउट एंड जो भी आगे जुड़ रहे होंगे, रिकॉर्डेड सेशन देख रहे होंगे। So thank you so much for watching and again I would say कि हम इसी तरीके से डिक्रिप्ट करते चलेंगे हर कॉन्सेप्ट को एक एक करके, and we will be decrypting the cosmos of biology together. Thank you so much for staying connected with Biology Decrypted. जरूर अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि और भी ज्यादा लोग इस इनिशिएटिव से बेनिफिट कर पाए। Thank you so much for attending the class. See you in the next one.